ये वीडियो स्पेशली यार मैं उस बच्चे के लिए बना रहा हूँ जिसके साथ college में किसी तरीके की bullying वगैरह हो रही है, या फिर सीनियर्स उसे तंग कर रहे हैं, या फिर college के लोकल बच्चे, या फिर यूनिवर्सिटी में कुछ ऐसे लोग हैं जो उस एक लड़के को तंग कर रहे हैं, लड़की को तंग कर रहे हैं। मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि तुम्हें यहाँ पर क्या करना चाहिए। अब ये वीडियो यार मैं बहुत पहले बनाना चाहता था क्योंकि मेरे साथ college में एक ऐसा इंसिडेंट हुआ था कि जब मैं लास्ट ईयर में मेरी लड़ाई हुई थी और मेरी bullying हुई थी। bullying नहीं मतलब मेरे को मारा गया था, ठीक है। अब उसको bullying बोलो या फिर लड़ाई बोलो, उसको जो कुछ भी आप बोलना चाहते हो। मैं उस टाइम पे ये वीडियो बनाना चाहता था, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता था, लेकिन मेरे अंदर इतनी ज़्यादा हिम्मत नहीं थी। मैं तुम्हें एक और बात बताना चाहता हूँ कि ये सेकंड वीडियो है। इससे पहले अभी मैं वीडियो बना रहा था, दस मिनट के लिए मैं बोलता गया सारी चीज़ें, लेकिन ना कुछ मिनटों के बाद यार मुझे लगा कि शायद से मैं आज भी कंफर्टेबल नहीं हूँ उस चीज़ के बारे में, उस इंसिडेंट के बारे में तुम सबसे बात करने के लिए। लेकिन फिर भी आज मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ, क्यों? क्योंकि अभी कुछ दिन पहले मेरे को एक बच्चे का मैसेज आता है और उस बच्चे के साथ यही सेम टू सेम प्रॉब्लम हो रही थी जिसके बारे में अभी आपको मैं बताना चाहता हूँ। कई बार ऐसा हमें लगता है कि college में ना अगर हम चुपचाप रहेंगे, अगर हम किसी के साथ मतभेद नहीं करेंगे, लड़ाई वगैरह नहीं करेंगे तो हम बचे रहेंगे, हमारी लड़ाइयाँ वगैरह नहीं होंगी। लेकिन कई बार सिचुएशनें ऐसी बन जाती हैं कि अगर तुमने कुछ नहीं भी किया होगा ना तो शायद से तुम्हारी लड़ाइयाँ हो जाएँ। और उस टाइम पे अगर तुम्हें लड़ना नहीं आता है, अपने आप को बचाना नहीं आता है या फिर भागना नहीं आता है, तो बहुत सारे ऐसे मौके हो सकते हैं यार कि शायद से तुम्हारी लड़ाई हो जाए और तुम्हें मार भी पड़ सकती है। इस चीज़ को डील कैसे करना है, इससे पहले कैसे बचना है, बाद में कैसे बचना है और बाकी सब चीज़ें कैसे संभालनी है। उस बच्चे का जब मेरे को मैसेज आया तो उस बच्चे ने बोला कि भैया मेरे को आपके साथ please one on one consultation call करनी है और मेरे को आप बताओ कि क्या कर सकता हूँ मैं, मेरे को आपको अपनी प्रॉब्लम बतानी है। फ्री कंसल्टेशन कॉल थी, मैंने उसको जूम मीटिंग पे लाया। यूनिवर्सिटी का मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, यूनिवर्सिटी जानी पहचानी है। तो उसने बोला कि भैया मैं फ़र्स्ट ईयर में आया हूँ, मेरी ये क्या कहते हैं फार्मेसी कोई ब्रांच वगैरह है। तो उसने बोला कि भैया मेरे साथ अभी क्या हो रहा है कि ना मैं college में जब भी आता हूँ ना तो मेरी क्लास में एक लड़की है, वो मेरी दोस्त बनी हुई है। अब उसके साथ क्या होता है कि मैं बैठता हूँ, वो लड़की ना थोड़ी सुंदर है दिखने में। अब वहाँ पर क्या हो रहा है कि मैं उसके साथ नॉर्मली बात कर रहा होता हूँ, वो मेरे साथ नॉर्मली बात कर रही होती है, हम दोनों का कोई ऐसे चक्कर वगैरह भी नहीं है। सीनियर्स को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है इस चीज़ से, जो बड़े बड़े लड़के हैं और जो थोड़े ये क्या कहते हैं ये क्लास के मतलब फोर्थ ईयर फिफ्थ ईयर के बच्चे हैं। तो मुझे कहीं से ऐसे सुनने में आया है, मेरे दोस्तों ने मुझे बताया कि वो लड़के ना तुझे ढूंढ रहे हैं और वो तेरे से पूछने के लिए शायद से आ सकते हैं कि तू इस लड़की के साथ क्या कर रहा है। और भैया इस चीज़ को सुनने के बाद ना मैं बहुत ज़्यादा डर गया हूँ कि मैं घर पे भी नहीं बता सकता हूँ एक तो, क्योंकि मेरे को शर्म आ रही है कि क्या होगा क्या नहीं होगा, घर वाले भी टेंशन में आ जाएंगे। दूसरी चीज़ कि मैं जब college में आता हूँ ना तो अब मेरे को ये समझ नहीं आ रहा है कि मैं उस लड़की से बात करूँ या फिर नहीं करूँ। और तीसरी चीज़, जब भी मैं मैं क्लास ख़त्म होती है ना तो मैं क्लास ख़त्म होने के बाद ना अपनी गर्दन झुका के बस यूनिवर्सिटी से चला जाता हूँ ताकि वो सीनियर्स वगैरह मेरे को देखे नहीं। तो भैया मुझे क्या करना चाहिए? अब मैंने उसको सारी स्टोरी बताई। अब मैं कौन होता हूँ उसको सही गाइडेंस देने वाला? मैं तुमको बताना चाहता हूँ कि वो क्या बात थी जो मैंने तुम्हारे साथ आज तक यूट्यूब पे शेयर नहीं की। वो ये थी कि लास्ट ईयर में college में मेरी एक लड़ाई हुई थी जहाँ पर मैं मुझे पीटा गया था। बहुत सिमिलर रीज़न था कि मतलब मेरी एक गर्लफ्रेंड थी और उसके पीछे मतलब लड़ाइयाँ वगैरह हो गई कि लोग चाहते थे कि मैं उससे बात ना करूँ और मैं था अड़ियल कि मैंने बात तो करनी है और उसके पीछे लड़ाई वगैरह हो गई और मेरे को मारा गया, ठीक है। मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाऊंगा बिकॉज मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ उस चीज़ के बारे में बात करने के लिए। फ्यूचर में ज़रूर करेंगे, अभी नहीं। तो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि इस पूरी सिचुएशन को डील कैसे कर सकते हैं। नंबर वन थिंग, ये चीज़ समझो कि अगर ऐसी चीज़ें हो रही हैं ना तुम्हारे साथ, तो ये सिंपल सी बात है, एक्सेप्टेबल नहीं है कि हाँ भाई कि ये चीज़ें गलत है। दूसरी चीज़ कि ये तुम्हारे साथ ही नहीं हुई है, इसके पहले भी बहुत सारे ऐसे बच्चे हुए हैं जिनके साथ ना ये पंगे वगैरह होते रहते हैं। college में मेजरली यार कोई ना किसी को तंग नहीं करता है, वो उसी बच्चे को तंग करते हैं यार कि ना जो ना उनकी बात नहीं मान रहा होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल बहुत बार सिमिलर ही रीज़न होता है कि जिसकी वजह से सीनियर्स वगैरह या फिर लोकल लोग वगैरह कहते हैं कि हम तेरे से पूछने के लिए आ रहे हैं। और वो क्या होता है कि तुम नो डाउटली किसी एक लड़की के साथ बात कर रहे होगे जो फर्स्ट ईयर में आई होगी या फिर सेकंड ईयर में होगी, और या फिर वो किसी और की बंदी होगी, जो लड़की तुम्हारे साथ बात कर रही होगी, तुम भी बात नहीं कर रहे होगे, लड़की बात कर रही होगी और वो लड़के चाहते हैं कि तुम उससे बात ना करो। और उस टाइम पे भाई फटती अपनी ये है कि ये नहीं है कि बंदी हाथ से चली जाएगी कि भाई मैंने किया क्या है, बंदी आगे से बात कर रही है मेरे साथ, मैं करूँ क्या। यहाँ पर मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि जब मेरा ये सिचुएशन हुई थी ना, जब मेरे घर वालों को पता चला था, तो मैंने अपने घर वालों को मतलब जब फ़ोन किया था तो मेरे को सबने यही बोला था कि भाई पुलिस एफ I R करो, ठीक है। मैंने वहाँ पर पुलिस एफ I R इसलिए नहीं की थी, क्यों? क्योंकि मेरे अंदर इतनी ज़्यादा हिम्मत भी नहीं थी। क्यों? क्योंकि मेरे को डर लगता था कि अगर मैं कंप्लेंट कर दूंगा तो इससे होगा क्या कि शायद से ना लड़ाइयाँ और बढ़ सकती हैं। मैंने छः महीने के लिए रहना है इस यूनिवर्सिटी के अंदर और मेरे छः महीने में क्यों ख़राब करूँ, क्योंकि अगर मैंने छः महीने अ, कोई कंप्लेंट वगैरह कर दी, वो तो वहाँ के लोकल लोग हैं, अगर वो वहाँ से बाहर आ जाएंगे बाद में क्या पता मेरे को फिर से पीटे, ये सब वगैरह चीज़ें, डर मेरे दिमाग में था। मेरे घर वालों ने भी यही चीज़ बोली कि भाई चुप चुमाते करके अपना टाइम निकालो और वापस आ जाओ वहाँ पर उस यूनिवर्सिटी से, ठीक है। तो मैं तुम्हें यार यही चीज़ सजेशन देना चाहता हूँ कि अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हें सपोर्ट कर सकते हैं तुम्हारे घर वाले, ठीक है, और अगर तुम्हारे अंदर खुद तुम्हें पता है कि भाई तुम पुलिस स्टेशन तक जा सकते हो और वो सब चीज़ें कर सकते हो, तो तुम जाकर एक पुलिस एफआईआर ज़रूर करना टीचर्स को बताने के बाद कि मैम ये सब बच्चे मुझे तंग कर रहे हैं और ये सब मेरे को ऐसे थ्रेट्स वगैरह आ रहे हैं कि हम तुझसे पूछने के लिए आएंगे। सबसे पहला तो यही होता है कि भाई अपने टीचर से जाकर बात करो।
अगर सीनियर्स हैं ना तुम्हारे, तो तुम टीचर्स के साथ जाकर बात करो, क्योंकि ना जब तक वो बच्चे ना तुम्हारे कैंपस के बच्चे हैं ना, तो टीचर्स सिचुएशन सॉल्व कर सकते हैं। मेरे में मसला ये था कि मेरे जो बच्चों के साथ जिनकी लड़ाई हुई थी वो college के बच्चे नहीं थे, वो थे लोकल बच्चे, तो मैं टीचर्स के साथ कंप्लेन कर नहीं सकता था। अगर ऐसे कोई लोग हैं कि यार जो लोकल हैं, तुम किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, तो तुम वहाँ पर क्या कर सकते हो कि भाई टीचर्स वगैरह को बता के कुछ फ़ायदा वगैरह होगा नहीं, तुम वहाँ पर कर सकते हो पुलिस कंप्लेंट। पुलिस कंप्लेंट के अंदर भाई तुम ये वाली चीज़ें बोल सकते हो कि मेरे को ऐसे ऐसे थ्रेट्स आ रहे हैं, लेकिन बेफालतू में पुलिस कंप्लेंट मत कर देना। क्यों? क्योंकि ना अगर नॉर्मल सी चीज़ें हो रही है ना कि अगर कोई लड़का तुम्हें ऐसे करके देख रहा है और तुम उसके ऊपर पुलिस कंप्लेंट करना चले जाओ, वो चीज़ कोई सेंस वगैरह नहीं बनती है, ठीक है। बहुत सारे लोग ना ऐसे बोलते हैं यार कि ना अगर तुम्हारे साथ bullying वगैरह हो रही है तो तुम्हें क्या करना चाहिए कि तुम्हें पुलिस के अंदर कंप्लेंट वगैरह कर देनी चाहिए। लेकिन मैं सच में बोलूँ, अगर एक ग्राउंड रियलिटी की बात करें ना, नहीं होती है हिम्मत, हिम्मत नहीं होती है पुलिस स्टेशन तक जाने में, पता ही नहीं है किसी चीज़ के बारे में, भाई घर वाले भी शरीफ हैं, दोस्त यार भी नहीं है, क्या करेंगे पुलिस के अंदर जाके। एक आइडियल सिचुएशन यही बनती है यार कि तुम ना पुलिस के अंदर जाओ, और अगर तुम्हें लग रहा है कि बहुत ज़्यादा सिचुएशन बढ़ गई है, कुछ बहुत ही ज़्यादा होने वाला है, तुम्हें मार पड़ गई, अब तुम नहीं डील कर पा रहे हो, तो तुम पुलिस के अंदर जा सकते हो। लेकिन अगर तुम नहीं जा सकते हो, सिंपल सी एक चीज़ है, माफ़ी मांग लो, जो चीज़ मैंने की थी। कॉम्प्रोमाइज़ कर लो चुपचाप करके कि भैया मेरे से गलती हो गई, मैं ये कहना चाहता हूँ आपको कि मुझे नहीं लगता कि मैं कहीं पर गलत हूँ, जो कि चीज़ मैंने की थी। मैंने आगे से जाके खुद सॉरी बोल दिया था कि भैया मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरी यहाँ पर college लाइफ ख़राब हो, मेरे पेरेंट्स बहुत ज़्यादा शरीफ हैं, मैं नहीं चाहता कि कुछ ऐसे लड़ाई वगैरह हो कि आप कल को फिर से आओ। जब तुम प्यार के साथ बात करते हो ना, जब तुमने सॉरी बोल दिया आगे से, वो बंदे भी प्यार के साथ बोलने शुरू हो जाएंगे आगे से तुम्हारे साथ। और मेरे सिचुएशन में भी यही हुआ था। जब तक कोई बंदा तुम्हारे से सामने आकर कुछ तुम्हें बोल नहीं ना रहा है, तब तक तुम्हें कोई भी एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। एक बहुत अच्छा कोट है कि सबसे अच्छा तरीका है लड़ाई से दूर भागने का, मतलब लड़ाई से बचने का, कि तू लड़ाई से दूर रहो, उन बंदों से ही दूर रहो, जितना ज़्यादा हो सकता है पीछे रहने की कोशिश करो। नहीं बोलो कि भाई तुम हमारे साथ, जब तक वो बंदे ना तुम्हें पूछने के लिए नहीं ना आ रहे हैं तब तक तुम्हें कोई डिसीजन नहीं लेना है, तब तक तुम्हें कुछ भी नहीं करना है। फिर जब वो तुम्हें पूछने के लिए आए तो तुम्हें नॉर्मली से बात करनी है कि भैया देखो कोई ऐसा इंसिडेंट ही नहीं है। मेरे को भी आते थे लोग पूछने के लिए, हाँ भाई बता तेरा क्या चक्कर है, क्या चक्कर है थारा, ऐसे ऐसे बोलते रहते थे। मैं बोलता था भाई कुछ नहीं, बंदी है मेरी, क्या हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, इस तरीके से। फिर अगर एक ऐसी कोई सिचुएशन आ जाती है ना कि जब तुम्हें पता लड़ाई हो ही गई है, देखो अब हमारा मेल ईगो बोलता है कि यार मुझे मार पड़ गई, ये हो गया वो हो गया, भाई क्या हो गया? अगर तुमने कभी ज़िंदगी में लड़ाई करना सीखा ही नहीं, क्या कर लोगे वहाँ पर जाके? पलड़ा कभी-कभी लड़ाई के अंदर ना हमेशा किसी इंसान का भारी रहता है, और ये ज़रूरी नहीं है कि तुम्हारा भारी रहे, ये ज़रूरी नहीं है। अगर हो गया कोई बात नहीं, सॉरी बोल दो, बात ख़त्म करो। जितना ज़्यादा गोल मोल करने की कोशिश करोगे ना, जितना ज़्यादा घुसने की कोशिश करोगे, उतना ज़्यादा, उतने ज़्यादा मतलब उसी के अंदर फंसे रहोगे।
इसलिए ईजीएस्ट वे है कि भाई चुप चुमाते करके वहाँ से निकल जाओ सॉरी बोल के। बाकी अगर तुम्हें लग रहा है कि भाई चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं कि भाई देखो मेरे को लड़ाई हो गई, अब जैसे मैं फाइनल ईयर में था, मेरे को यूनिवर्सिटी के बारे में थोड़ा पता भी था कि भाई ये चीज़ें हैं, वो चीज़ें, बंदे यहाँ के ऐसे हैं, ये वगैरह, तो मैं चुप रहा, मैंने फ्लाई पुलिस कंप्लेंट वगैरह नहीं की और मैंने बोला कि चलो ठीक है, सॉरी बोल देते, बात ख़त्म कर देते, मेरे चार पाँच महीने रह गए, क्यों अपने टाइम पे सिर दर्दी लेनी, मैं एफ I R करूँगा, पेरेंट्स आएंगे वहाँ पर, ये सब वगैरह। लेकिन बहुत सारे बच्चे थे जो ऐसे करते भी हैं। मेरे साथ ही उसी दिन एक बच्चे की लड़ाई हुई थी जिसने एफ I R की थी और उन लोगों के खिलाफ पे कंप्लेंट वगैरह हुई थी और उनको पुलिस के ने अंदर डाला था। मेरे अंदर हिम्मत नहीं थी कि मैं एफ I R complaint करूँ, तुम्हारे अंदर अगर होगी तो तुम कर सकते हो, लेकिन ये चीज़ तभी करना जब एक्चुअली में तुम्हारी तुम्हारे साथ कुछ मारपीट वगैरह हुई है, ठीक है। मैं एक ऐसा बंदा था यार कि ना जो मैंने आ, मेरे मतलब जैसे मैंने रोआर पोआर चलाई बात, मैंने बोला चल ठीक है जो हो गया हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने ये वाली चीज़ की थी। अगर तुम ऐसा नहीं इंसान हो तो कोई दिक्कत नहीं, तुम कंप्लेंट वगैरह भी कर सकते हो। लेकिन बट यार वही बात होती है कि क्या तुम्हारे अंदर इतना, तुम्हारे पेरेंट्स सपोर्टिव हैं, क्या तुम कर सकते हो वहाँ पर जाने के लिए? तुम जाओगे पुलिस वाले तुम्हारी डेफिनेटली मदद करेंगे because you are a student. लेकिन मैं तब मेरे को कोई समझाने वाला नहीं था, मेरे को तब कोई इतनी हिम्मत देने वाला नहीं था कि तुम भाई सक्षम, मैं तुम्हारे पीछे हूँ कि तुम कर सकते हो। मैं आज तुम्हें बात बोल रहा हूँ कि भाई अगर तुम्हारे साथ कोई ऐसे इंसिडेंट होता है तो तुम पुलिस के अंदर जा सकते हो और बात वगैरह कर सकते हो उनसे, और वो मैटर कहीं ना कहीं पर वहीं पर सॉल्व होने की कोशिश हो जाएगी। क्योंकि मेरे को तब किसी ने भी भाई ये सलाह दी ही नहीं कि भाई तू जा सकता है, हम तेरे पीछे खड़े हुए, क्योंकि गंगा का रास्ता हर कोई दिखाता है, हाथ धुलाने की बारी आती है कोई भी पास में नहीं आता है। लेकिन आज मैं तुम्हें वो बोल रहा हूँ कि भाई अगर तुम्हारे साथ कोई ऐसे इंसिडेंट वगैरह हो रहे हैं तो टीचर्स का सहारा लो, टीचर्स अगर मदद नहीं करते हैं तो पुलिस वगैरह का सहारा ले लो, ठीक है। और अगर नहीं कर सकते हो कुछ भी तो चुप चुमाते करके कॉम्प्रोमाइज़ कर लो। कॉम्प्रोमाइज़ करने के अंदर ये भी नहीं है कि तुम्हें वो तुम्हें अब कुछ भी शर्तें वगैरह मनवा रहे हैं कि भाई अब इस बंदी को छोड़, ये कर वो कर, वो चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं होती हैं। ज़्यादा ही तंग कर रहे हैं तो भाई ठीक है कि भाई अब देख लो जो मर्जी करना है कर लो। कभी कभी कॉलेजों में क्या होता है, पड़ जाती हैं, हो जाता है। अब ये छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, लाइफ को ना एक बड़े पर्सपेक्टिव से देखने की कोशिश करो कि अगर जैसे फॉर एग्जांपल अगर तुम्हें मार पड़ भी गई, क्या हो गया? तो मेरे को जब हुआ था मेरे साथ ऐसा सीन तो मेरे को लगता था यार मेरी तो लाइफ ही ख़त्म हो गई, कि भाई मेरे को तो मेरी बेइज्जती हो गई। I was the life you know one of the मतलब मेरा एक वो था college के अंदर, उस टाइम पे मैं वायरल भी हो रहा था यूट्यूब पे college में, और उसी टाइम पे सब बोला करते थे यूट्यूबर को पड़ गई, यूट्यूबर को पड़ गई, ठीक है। मतलब लेकिन एक बड़े पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए चीज़ों को तो क्या वो चीज़ें इफेक्ट करती हैं? नहीं करती हैं, क्योंकि लाइफ के अंदर मूव ऑन तो सबने करना है। एक एग्जांपल और लेना चाहता हूँ, जैसे रजत दलाल और ये सब इनकी वगैरह लड़ाई वगैरह हुई, ठीक है। तो रजत दलाल ने, अब मैं उनको पोक नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, लेकिन मैं एक पर्सपेक्टिव समझाने की कोशिश कर रहा हूँ तुम्हें कि उसने सिंघा से माफ़ी मंगवाई। सिंघा समझदार आदमी था, उसने माफ़ी मांगी और वो माफ़ी मांगने से कोई छोटा वगैरह नहीं हुआ। ये जो हाइप होती है ना कि भाई उसने मार दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, ये पता है बचकाने बच्चे करते हैं।
तुम्हें क्या लगता है कि ये सब चीज़ें कब तक मैटर करती हैं? चौबीस साल, पच्चीस साल, जब तक एक मेच्योर दिमाग होता है, छब्बीस साल, सत्ताईस साल, तीस साल का बंदा जो वेल सेटल्ड हो गया, क्या वो लड़ाई झगड़े में पड़ेगा? एक बहुत अच्छी बात की थी फ्लाइंग बीस्ट ने, गौरव तनेजा ने, कि ना उनका एक मोबाइल का स्कैम वगैरह वाला कोई सीन हुआ था, ठीक है। तो उन्होंने कुछ एक्सपोज किया किसी को, पता नहीं मुंबई की मार्केट थी, पता नहीं कोई मोबाइल मार्केट थी, तो ना उन्होंने पूरा वीडियो बनाया। तो गौरव तनेजा ने ना यूट्यूब पे आकर बोला था यार कि ना मेरी फैमिली अभी आ गई है, ठीक है, मेरे बच्चे हैं, और ना मैं अगर उनको एक्सपोज करना चाहूँ तो पूरा रैकेट उसका एक्सपोज हो सकता है, लेकिन मैं वो करना नहीं चाहता हूँ। क्यों? क्योंकि इनके ना बहुत ज़्यादा लिंक्स होते हैं और ये मेरी फैमिली को हार्म कर सकते हैं। वो समझदार आदमी है, उसने नहीं की ये सब चीज़ें, समझ रहे हो। बहुत बार ऐसी सिचुएशन होती है जब तुम बड़े हो जाते हो ना, तुम्हें रियलाइज़ होता है यार कि ना माफ़ी मांगने से अगर बहुत सारी चीज़ें टल रही हैं तो, तो माफ़ी मांगने में समझदारी है, लड़ने में, अपनी हाइप बनाने में, जो कि दो दिन के लिए हाइप होगी, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। जिसने आगे बढ़ना है वो बढ़ जाएगा लाइफ के अंदर, वो आगे कर जाएगा। और जो इन छोटे छोटे मसलों के अंदर पड़ा रहा ना कि तूने मेरे को मारा, मैं तेरे को मारूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, वो बंदे उधर ही रह जाते हैं। लड़ाई झगड़ा वगैरह is just a temporary thing, एक दिन दो दिन ये सब वगैरह, दो दिन ही चलता है ये सब। लाइफ को भी बड़े पर्सपेक्टिव से देखना चाहिए। हो जाते हैं पंगे, क्या हो गया, पड़ गया चांटा, क्या हो गया, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो ज़्यादा ही चीज़ें हो रही हैं तो तुम पुलिस के अंदर बात कर सकते हो, ठीक है। अगर नहीं कुछ हो रहा तो कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, जाके सॉरी बोलो, भैया माफ़ी दे दो, मेरे से गलती हो गई, मैं आज के बाद लड़ाई वगैरह नहीं करूँगा, बात ख़त्म। क्यों पंगे बनाने, लड़ाई झगड़े करने इतने ज़्यादा कि भाई अपना भी मेंटल पीस को वह जो पूरा हिला के रखना, क्या, क्यों, क्यों मतलब, समझ रहे हो। I know situation बहुत ज़्यादा टफ है तुम्हारे लिए अगर तुम्हारे साथ ये सब चीज़ें हो रही हैं। मेरे लिए भी बहुत ज़्यादा टफ थी। मेरे साथ जिनको बच्चों के चाकू चाकू मार के सिर फाड़ दिए थे, जिन बच्चों के लड़ाई लड़ाई के अंदर कड़े मार देते हैं बच्चे, उनके लिए और ज़्यादा वर्स होती है। तो टेंशन मत लो। If you are someone जो इस चीज़ से स्ट्रगल कर रहा है, मेरे को एक बार रीच आउट ज़रूर करना है इंस्टाग्राम के ऊपर, बात करेंगे, and I will help you, I will guide you something. Till then I hope you all, till then I hope आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिला हुआ हो। बहुत एक रॉ सेशन था इस वीडियो को मैं पहली बार ना, या पहली बार यूट्यूब पे कोई ऐसा वीडियो होगा जिसके अंदर ना मैं खुल नहीं पाया। मेरे लिए भी थोड़ा अनकंफर्टेबल टॉपिक है उस चीज़ के बारे में बात करना। I don't think मैं भी उस पोजीशन में हूँ कि मैं उस बात कर सकूँ इस चीज़ के बारे में। जब हम ग्रो हो जाएंगे तब हम ज़रूर बात करेंगे इस चीज़ के बारे में, ज़रूर बात करेंगे। Till then I see you all in the next video. SAKSHAM MAHAJAN this side, peace.